Hello friends, welcome to back my channel. और आज हम बनाएंगे पनीर पकोड़े। पनीर पकोड़े बनाने के लिए हम एक बाउल में एक कटोरी बेसन, एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे, स्वादानुसार नमक, एक चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई में ऑयल गरम करने के लिए रख देंगे। ऑयल गरम होने लग गया है। अब हम पनीर की एक स्लाइस लेंगे और इसे बेसन के घोल में अच्छे से कोट कर लेंगे। हमने इसे अच्छे से कोट कर लिया है। अब हम इसे डीप फ्राई कर लेंगे। और इसी प्रकार से हम सारे पकोड़े बना लेंगे। ये देखिए, हमें इस प्रकार से पनीर की स्लाइस लेनी है और इसे बेसन के मिश्रण में अच्छे से कोट करना है। मिश्रण में अच्छे से कोट करके हम इसे फ्राई करने के लिए कढ़ाई में डाल देंगे। हम इसे तब तक फ्राई करते रहेंगे जब तक कि इनका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये देखिए, इनका कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी प्रकार से हम सारे पनीर पकोड़े फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, पनीर पकोड़े बनकर तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने यम्मी पनीर पकोड़े बनकर तैयार हुए हैं। ये स्वादिष्ट होने के साथ ही बहुत ज़्यादा पौष्टिक भी होते हैं, तो आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, ये बाहर से बहुत ही कुरकुरे और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं। मैं तोड़ के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, बाहर से कितने कुरकुरे हैं और अंदर से एकदम सॉफ्ट और नरम है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। तो आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपके पनीर पकोड़े कैसे बने। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.